आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि इसमें मैं आपको सिखाऊंगा कुछ नए English words. So first word is माफ़ी। गलती करने पर हम अक्सर माफ़ी मांगते हैं क्योंकि माफ़ी मांगना अच्छी बात है। बाय the way माफ़ी को हम इंग्लिश में बोलते हैं अपोलॉजी। अपोलॉजी मतलब माफ़ी। नेक्स्ट कातिल, यानी किसी का खून करने वाले इंसान, चाहे वो पैसों के लिए हो या प्रॉपर्टी के लिए या किसी और वजह के लिए। कातिल को हम इंग्लिश में बोलते हैं मर्डरर। मर्डरर मतलब कातिल। नेक्स्ट चरखा। गांधी जी अक्सर चरखा चलाया करते थे। गांव में भी आपको चरखा काटती हुई महिलाएं अक्सर दिख जाएंगी। बाय the way चरखे को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्पिनिंग व्हील। स्पिनिंग व्हील मतलब चरखा। नेक्स्ट डूबना। कुछ लोग नहाने के लिए नहर आदि में घुस तो जाते हैं, पर जब तैरना नहीं आता तो पानी में उतरते ही क्यों हैं? ऐसे में डूबेंगे नहीं तो और क्या होगा। डूबने को हम इंग्लिश में बोलते हैं गेट ड्राउन। गेट ड्राउन मतलब डूबना। नेक्स्ट कुर्बानी देना यानी त्याग करना। कुर्बानी पैसा, प्यार, जमीन किसी भी चीज़ के लिए हो सकती है। जैसे जीसस ने लोगों के लिए अपनी लाइफ की कुर्बानी दी थी। कुर्बानी देने को हम इंग्लिश में बोलते हैं सेक्रीफाइस। सेक्रीफाइस मतलब कुर्बानी देना। नेक्स्ट सौतन। कोई आदमी जब वाइफ के होते हुए किसी दूसरी औरत के साथ अफेयर चलाता है तो दूसरी औरत को सौतन बोलते हैं। सौतन को हम इंग्लिश में बोलते हैं को वाइफ। को वाइफ मतलब सौतन। नेक्स्ट गलतफहमी। कई बार पति पत्नी में किसी गलतफहमी की वजह से झगड़ा हो जाता है जिससे घर में क्लेश हो जाता है। गलतफहमी को हम इंग्लिश में बोलते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग। मिसअंडरस्टैंडिंग मतलब गलतफहमी। नेक्स्ट मिलावट। ये तो कॉमन सा वर्ड है क्योंकि हमारा दूध या दूध में पानी मिलाता है और परचून वाले भी मसालों आदि में कुछ ना कुछ मिलावट करते ही हैं। मिलावट को हम इंग्लिश में बोलते हैं अडल्ट्रेशन। अडल्ट्रेशन मतलब मिलावट। नेक्स्ट वर्ड है पिस्सू। पिस्सू अक्सर कुत्ते के शरीर पर मिल जाएंगे और चूहे के ऊपर पाए जाने वाले पिस्सू तो प्लेग आदि बीमारी भी फैलाते हैं। पिस्सू को हम इंग्लिश में बोलते हैं फ्लीज। फ्लीज मतलब पिस्सू। नेक्स्ट है तिरंगा, यानी तीन रंगों वाला हमारा प्यारा झंडा जो गणतंत्र दिवस पर हमारे प्रधानमंत्री लाल किले में फहराते हैं। तिरंगे को हम इंग्लिश में बोलते हैं ट्राई कलर। ट्राई कलर मतलब तिरंगा। नेक्स्ट बुर्का। मुस्लिम औरतें अक्सर बुर्के में बाहर निकलती हैं क्योंकि उनके यहाँ बुर्के पहनने का रिवाज होता है। बुर्के को हम इंग्लिश में बोलते हैं वेल। वेल मतलब बुर्का। नेक्स्ट रणनीति। जब हम किसी काम में पिछड़ जाते हैं या कंपनी घाटे में चलने लगती है तो हम रणनीति यानी योजना बनाते हैं कि कैसे क्या किया जाना चाहिए। बाय the way रणनीति को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी मतलब रणनीति। नेक्स्ट जुनून। अगर आप में अपने लक्ष्य को पाने का जुनून है तो आप एक ना एक दिन जरूर सफल होंगे। जुनून को हम इंग्लिश में बोलते हैं पैशन। पैशन मतलब जुनून। नेक्स्ट नसीहत। कई बार हम किसी समस्या में फंस जाते हैं तो हमारे फ्रेंड्स या घर के बड़े नसीहत यानी सलाह देते हैं कि भाई तू ये कर ले अगर समस्या से निकलना है तो। नसीहत को हम इंग्लिश में बोलते हैं एडवाइस। एडवाइस मतलब नसीहत। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो चैनल को अभी subscribe कर दीजिए क्योंकि आपका एक subscribe मेरा हौसला बढ़ाएगा ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने के लिए। So please subscribe my channel and like भी कर दीजिए मेरी वीडियो को। नेक्स्ट नुक्स। कई बार हम बैठे बिठाए किसी फैमिली मेंबर या किसी और इंसान यानी कमियां निकालने लग जाते हैं, जबकि नुक्स तो हर इंसान में होते हैं। नुक्स को हम इंग्लिश में बोलते हैं फॉल्ट्स। फॉल्ट्स मतलब नुक्स।
नेक्स्ट वर्ड है गोदी। माँ की गोदी में बच्चे का बैठना तो आम बात है। गोदी को हम इंग्लिश में बोलते हैं लैप। लैप मतलब गोदी। नेक्स्ट गले में खराश। कई बार कुछ गलत खान पान की वजह से हमारे गले में खराश हो जाती है। गले में खराश को हम इंग्लिश में बोलते हैं सोर थ्रोट। सोर थ्रोट मतलब खराश। नेक्स्ट किराएदार, यानी पैसे देकर किसी के घर किराए पर रहने वाले लोग। किराएदार को हम इंग्लिश में बोलते हैं टेनेंट। टेनेंट मतलब किराएदार, या फिर आप इसको पेइंग गेस्ट भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट फूकनी। फूकनी चूल्हे में आग तेज करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसमें फूक मारकर आग को तेज किया जाता है। फूकनी को हम इंग्लिश में बोलते हैं ब्लो पाइप। ब्लो पाइप मतलब फूकनी। नेक्स्ट वर्ड है सुलह। पति पत्नी में कई बार बिना वजह झगड़ा हो जाता है, फिर गुस्सा ठंडा होने पर सुलह यानी समझौता भी हो जाता है। सुलह को हम इंग्लिश में बोलते हैं पैचअप। पैचअप मतलब सुलह। नेक्स्ट बस किराया, यानी बस में सफर के बाद दिया जाने वाला पैसा, जिसको बचाने के लिए आजकल के नौजवान बस की छत पर भी चोरी छिपे चढ़ जाते हैं या चलती बस में पीछे लटक जाते हैं। बस किराए को हम इंग्लिश में बोलते हैं बस फेयर। बस फेयर मतलब बस किराया, और ट्रेन के किराए को ट्रेन फेयर बोलते हैं। नेक्स्ट है यमराज, यानी मरने के बाद आत्मा को पकड़कर स्वर्ग या नर्क में ले जाने वाला देवता जो भैंसे पर सवार होकर आता है। यमराज को हम इंग्लिश में बोलते हैं angel of death. Angel of death मतलब यमराज। नेक्स्ट वर्ड है तोप। युद्ध में तोप तो आपने देखी होगी, जिसमें गोले डालकर दुश्मन पर दागे जाते हैं। तोप को हम इंग्लिश में बोलते हैं कैनन। कैनन मतलब तोप। और तोप का गोला जो तोप में डाला जाता है उसे हम इंग्लिश में बोलते हैं कैनन बॉल। कैनन बॉल मतलब तोप का गोला। नेक्स्ट घुटन। कमरे में जब हवा पास ना हो तो घुटन होने लगती है, यानी दम घुटने लगता है। घुटन को हम इंग्लिश में बोलते हैं सफोकेशन। सफोकेशन मतलब घुटन। नेक्स्ट वर्ड है भेदभाव। कानून के सामने सब बराबर है, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। फिर भी अगर कोई पुलिस वाला लड़का या लड़की या पैसों के आधार पर भेदभाव करता है तो हम इसका विरोध कर सकते हैं। बाय द वे भेदभाव को हम इंग्लिश में बोलते हैं डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव। नेक्स्ट अफवाह। गलत जानकारी को अफवाह बोलते हैं, जो जंगल की आग की तरह फटाफट एक इंसान से दूसरे इंसान तक फैलती है। अफवाह को हम इंग्लिश में बोलते हैं र्यूमर। र्यूमर मतलब अफवाह। And the last word is पेट के मरोड़े। गलत खाने पीने की वजह से अक्सर पेट में मरोड़े उठने लगते हैं। पेट के मरोड़ों को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्रैम्प्स। क्रैम्प्स मतलब पेट के मरोड़े। इन दोनों के आंसर्स राइट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जाने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक एंड subscribe मेरा हौसला बढ़ाएगा ऐसी वीडियो बनाने के लिए। मैं मिलूंगा आपको ऐसे इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।